Welcome friends, I am Pushpendra Dhakad and welcome to Fly High Academy. इस वीडियो में आप सीखेंगे use of should. Use of should, should का मतलब क्या होता है? चाहिए अर्थ में इसका यूज करते हैं। चाहिए, आपको खाना खाना चाहिए, आपको गाना गाना चाहिए, आपको ये नहीं करना चाहिए, आपको वो नहीं करना चाहिए। इस समय हम किसका यूज करेंगे? शुड का यूज करेंगे। तो शुड का यूज जनरली हम कहाँ करते हैं? ड्यूटी मतलब जहां पे हमें कर्तव्य होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी, एडवाइस सलाह के लिए, प्रोबेबिलिटी संभावना के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए, एक्सपेक्टेशन के लिए, हमारे जो एक्सपेक्टेशंस होते हैं उनके लिए, और आपके परसेप्शन के लिए, परसेप्शन या आपके आप कह लीजिए कि फोरकास्टिंग के लिए भी आपका पूर्व अनुमान के लिए किसका यूज किया जाता है? शुड का यूज किया। इसमें आपका मोरल ऑब्लिगेशन भी आते हैं। मोरल ऑब्लिगेशन क्या होता है? हमारे जो नैतिक दायित्व होते हैं उनको हम क्या क्या कहते हैं आपका शुड में यूज करते हैं। आपके बहुत ही नर्म आदेश या इस तरह की चीजें जो होती है, मिल्ड, जिनको मिल्ड कमांड कहते हैं, नर्म आदेश जो होते हैं उनको कहा जाता है आपका, इनमें जो यूज किया जाता है उसका किया जाता है शुड का। जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे अगर ड्यूटी की बात करें, जैसे one should obey one's elders, सभी को अपने बड़ों की बात माननी चाहिए, तो इसमें ड्यूटी आ रही है, हम सबकी ड्यूटी है ये। You should obey your parents, you should obey your parents, इसमें आप एक सॉफ्ट सॉफ्ट या नर्म आदेश दे रहे हैं, ये ड्यूटी नहीं है ये। You should obey, मैं कह रहा हूँ जैसे तुम्हें अपने पेरेंट्स की बात माननी चाहिए, तो you should obey your parents, इसमें आपको क्या आता है? मोरल ऑब्लिगेशन आता है। अब जैसे देखेंगे the rich should help the poor, ये हमारे एक्सपेक्टेशंस है। हमारे एक्सपेक्टेशंस क्या है कि the rich should help the poor, मतलब जो अमीर लोग हैं उनको गरीब लोगों की क्या करनी चाहिए? मदद करनी चाहिए, हमारा एक्सपेक्टेशन है। अब एडवाइस में ले लेते हैं, sir you should work hard, मैं एडवाइस दे रहा हूं तुम्हें मेहनत करनी चाहिए, you should work hard, you should work hard if you want speak English, आपको वर्क हार्ड करना चाहिए अगर आप इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो। प्रोबेबिलिटी संभावना, पॉसिबिलिटीज किस तरीके से आएगी? You should find her in the playground, you should find her in the playground, तुम्हें उसको प्लेग्राउंड में ढूंढना चाहिए। लंबी प्रोबेबिलिटी बता रहे हैं कि हाँ शायद कहीं प्लेग्राउंड में मिल जाए, तो you should find her in playground, इसमें प्रोबेबिलिटी आ गई आपकी, क्या आ गई इसमें? प्रोबेबिलिटी। अब आपका आता है रिस्पॉन्सिबिलिटी। जैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी में आप जैसे you should take care of your briefcase, you should take care of your briefcase, तुम्हें तुम्हारे ब्रीफकेस की देखभाल या उसको टेक करना मतलब ध्यान रखना चाहिए, तुम्हें तुम्हारे ब्रीफकेस का ध्यान रखना चाहिए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात है। You should take care of your briefcase, इसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ रही है, इसलिए आप इसका यूज करेंगे यहाँ पे you should take care of your briefcase. Problem आपको समझ में आया कि इस, अब इसमें हम कर सकते हैं कि आ, हम इसमें पूर्वानुमान भी लगा सकते हैं। जैसे पूर्वानुमान, you should be worried about me, वो मेरे लिए चिंतित हो रहा होगा, ये सब पूर्वानुमान है हमारे, हो सकता है वो मेरे लिए चिंतित हो रहा होगा, इसमें हम किसका यूज करेंगे? शुड का।
सो गाइस, इसमें आपने किस तरह से यूज किया, आपके शुड का जो यूज होता है वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज, आपकी ड्यूटीज, आपकी एडवाइस, आपकी प्रोबेबिलिटी, आपके एक्सपेक्टेशंस, आपका पूर्वानुमान, आपके मोरल ऑब्लिगेशन में किसका यूज करते हैं, शुड का यूज करते हैं। अब शुड का कुछ अलग तरीके से यूज होता है, आप वो समझ लीजिए। इसका कंडीशनल सेंटेंस में, कंडीशनल सेंटेंस में शुड का जो यूज होता है वो लेस्ट के साथ होता है, L E S T, lest के साथ होगा। लेस्ट का मतलब क्या होता है पहले आप ये समझ लें। लेस्ट का मतलब कहीं ऐसा ना हो कि, कहीं ऐसा ना हो कि, जैसे सामान रख लो कहीं ऐसा ना हो कि बस छूट जाए, कहीं ऐसा ना हो कि, तो इसमें आपका लेस्ट में किसका यूज होता है, शुड का यूज होता है। जैसे एक सेंटेंस लेते हैं, work hard lest you should fail, work hard lest you should fail, मेहनत करो कहीं ऐसा ना हो कि तुम फेल हो जाओ। Work hard lest you should fail, work hard lest you should fail, मेहनत करो ऐसा ना हो कि कहीं आप फेल हो जाए, ऐसा ना हो कि कहीं आप, तो उसमें आपका किसका यूज करें, कंडीशन सेंटेंस में आपको लेस्ट के साथ किसका यूज करना है, शुड का यूज करना है। अब अगले तरीके से देखते हैं, शुड का यूज आपका कोई पर्पज को शो करने के लिए, कोई पर्पज आपका है उसके लिए आपको शो करने के लिए भी आप उसमें शुड का यूज कर सकते हैं। हालांकि आप इसमें मे या माइट का यूज भी कर सकते हैं, लेकिन आप इसमें शुड का यूज भी कर सकते हैं। जैसे कि एक सेंटेंस देखें, I taught her so that she should pass, I taught her so so that she should pass, मतलब मैंने उसको पढ़ाया है तो बल्कि वो पास हो जाएगी, उसको पास होना चाहिए, मैंने उसको पढ़ा तो पास हो, तो आप इसे माइट का यूज भी कर सकते थे, she might pass, मतलब वो पास हो सकती है। तो दोनों एक ही बात है, तो आप इसमें शुड का ऐसे भी यूज कर सकते हैं। अब आपका शुड का अलग तरीके से यूज होता है, जिसमें आपका शुड का जो होता है वो परफेक्ट टेंस में भी हम उसका यूज करते हैं। शुड का यूज हम क्या करते हैं, परफेक्ट टेंस में हम उसका यूज करते हैं, जिसमें क्या होता है कोई कार्य होना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ। परफेक्ट टेंस हम कहाँ यूज करते हैं, ऐसा कोई काम जो होना चाहिए लेकिन वो हो नहीं पाया, वो इनकम्प्लीट काम है, तो उसको क्या कहेंगे आप, उसमें आप यूज करेंगे शुड का। जैसे कि he should have, he should have give by, he should have gone by morning bus, he should have gone by morning bus. तो इसमें क्या, बट he didn't go, मतलब मान लो कि उसको मॉर्निंग बस से जाना था लेकिन वो नहीं जा पाया, उसको मॉर्निंग की बस से जाना था बट वो नहीं जा पाया, तो इसमें आप किसका यूज करेंगे, शुड का। जैसे he should have gone by morning bus but he didn't go, but he didn't go, तो इसमें क्या आएगा आपका, इसमें आपका शुड का यूज होगा। तो इसी के साथ आपका शुड का जिस जिस तरीके से भी यूज होता है मैंने आपको पूरा बताया। तो होप you guys आपको समझ में आया होगा। सो प्रैक्टिस देम, एंड जो भी आपको समझ में आया नहीं आया, प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें, और गाइस प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, सपोर्ट करें। Thanks for watching.